हाय गाइस, आज हम शेयर करेंगे सुपर टेस्टी सुपर यमी टमाटर का अचार। ये चटपटा अचार बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है। साथ ही साथ आप इसे लंबे वक्त तक रखकर स्टोर भी कर सकते हैं, ख़राब नहीं होता। तो ये सीज़न टमाटर का है। टमाटर काफ़ी सस्ता आ रहा है इस टाइम। टमाटर लाइए और बहुत सारा अचार बनाकर स्टोर कर लीजिए। और जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे तो इसे आप एंजॉय कीजिए। और अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लग जाए तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आइए बनाना देखते हैं टमाटर का अचार। आज हम टमाटर के अचार की एक क्विक रेसिपी देंगे। इंस्टेंट रेसिपी है ये, बट लंबे समय तक इसे आप स्टोर भी कर पाएंगे। टमाटर का अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पर वन के जी के करीब एकदम फ्रेश और फर्म टमाटर लिए हैं। ये अचार बनाने के लिए आपको एकदम लाल पके टमाटर लेने हैं। टमाटर गले हुए और दाग धब्बे वाले नहीं होने चाहिए, एकदम टाइट हो छूने में। टमाटर का आई पार्ट हटा देंगे। टमाटर को अच्छे से धोकर हमने सुखा लिया था और उसके बाद इन्हें हम इस तरीके से तैयार करेंगे। दोस्तों, हमने यहाँ पर दो तरह के टमाटर लिए हैं, एक इंडियन टमाटर और एक हाइब्रिड टमाटर, मतलब जो लंबा वाला आता है, सलाद और करीज में यूज़ किया जाता है। टमाटर को कुछ इस तरीके से काटेंगे। आप टमाटर के बड़े या फिर छोटे चंक्स कर सकते हैं। अल्टीमेटली हमें टमाटर को पकाना ही है और टमाटर को पकाकर हम गलाएंगे। टमाटर के अचार में हमने दो तरह के टमाटर इसलिए यूज़ किए हैं क्योंकि जो हाइब्रिड टमाटर होता है उसमें पल्प ज़्यादा और जो इंडियन टमाटर होता है वो थोड़े से खट्टे और मीठे होते हैं। तो इस तरीके से हमने दोनों टमाटर का टेस्ट मिल जाएगा इस अचार के अंदर। आपको जो भी टमाटर मिले वो आप इस्तेमाल में ले सकते हैं। अब सबसे पहले हम इनका एक मसाला तैयार करेंगे। एक पैन के अंदर 1.25 टेबलस्पून राई ले लेंगे, जो ब्राउन वाली छोटी राई आती है इसे लेंगे, या फिर सवा बड़ा चम्मच। एक छोटी चम्मच दाना मेथी लेंगे और एक छोटी चम्मच साबुत जीरा ऐड करेंगे। हल्की आंच पर इन्हें भून लेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने तक। इन मसालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रोस्ट नहीं करना है, बस इनकी हल्की सी नमी निकालने तक इन्हें भून लेंगे। मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं, अच्छे से खुशबू आ रही है। गैस की आंच को बंद कर देंगे। इसे हम एक प्लेट में शिफ्ट करेंगे और ठंडा करके इसे पीस लेंगे। रेसिपी के नेक्स्ट एंड थर्ड स्टेप में हम टमाटर को गलाएंगे। एक गहरे बर्तन में कटे हुए टमाटर शिफ्ट करेंगे। इस अचार को देंगे हम खट्टा मीठा टेस्ट इस इमली से। तो यहाँ पर एक किलो टमाटर है तो 100 ग्राम के करीब इमली ऐड करेंगे। इमली हमने अच्छी क्वालिटी की ली है जो पैक्ड आती है, इसके अंदर डस्ट वगैरह नहीं होती। इसके अंदर जो भी रेशे और बीज थे वो हमने निकाल दिए हैं। वैसे ये सीडलेस इमली थी, इसके अंदर बीज अगर हैं तो आप निकाल दें और रेशे साफ़ कर लें। दो से तीन बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल ऐड कर लेंगे ताकि टमाटर नीचे से जले नहीं, और इसे ढक कर स्टीम में पकने देंगे। शुरुआत में थोड़ा सा आंच को तेज़ रखेंगे, उसके बाद आंच को कम कर देंगे और टमाटर का पानी छूटने तक इसे अलट पलट करके हम चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद हमने चेक किया तो टमाटर हल्के से गलना शुरू हो गए हैं। इसे थोड़ा चला देंगे ताकि इवनली ये चारों तरफ से पक सके। वापस से ढकेंगे और दस मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। दस मिनट हो चुके हैं, टमाटर अच्छे से अपना पानी रिलीज़ कर चुके हैं। टमाटर के साथ इमली भी सॉफ्ट हो जाएगी। टमाटर को कलछे की मदद से थोड़ा सा तोड़ देंगे या फिर प्रेस कर देंगे और वापस से इसे ढकेंगे और कम आंच पे इसे पकने देंगे।
ये टमाटर पकते हुए 15 से 20 मिनट हो चुके हैं कम आँच पे, एकदम कम आँच पे इसे पकाया है। ये अच्छे से गल चुके हैं, पक चुके हैं और इमली भी अच्छे से मैश हो चुकी है। बीच में हमने इसे कई बार चलाया भी था। अब इसके अंदर हम लास्ट में नमक ऐड कर लेंगे, साढ़े तीन बड़े चम्मच। टमाटर का अचार है तो नमक ज़्यादा ही जाएगा, साथ ही साथ नमक प्रिजर्वेटिव का काम करता है, यानी कि अचार को ख़राब होने से बचाता है। सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। अब गैस की आँच को बंद करेंगे और इसे ठंडा करके पीस लेंगे। अचार हमारा सुपर टेस्टी सुपर यमी बने, इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। वेजिटेबल ऑयल से हम इसको बघार देंगे। तो यहाँ पर हम डेढ़ बड़े कप के करीब वेजिटेबल ऑयल ले लेंगे ताकि हमारा अचार ख़राब ना हो सके, इसके अंदर किसी भी तरह का फंगस ना लगे। तो 350 ml तेल काफ़ी है। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे, उसके बाद आंच को कम करके इसके अंदर एक बड़ा चम्मच साबुत लाल वाली राई ऐड कर लेंगे, एक छोटी चम्मच साबुत चना दाल, एक छोटी चम्मच साबुत उड़द दाल, धुली उड़द दाल, आधी छोटी चम्मच मेथी दाना, साबुत मेथी दाना। उसके बाद मसालों को क्रैकल होने देंगे, चटकने देंगे। अब इसके अंदर साबुत लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे 10 से 15, इन्हें भी गुलाबी होने तक पका लेंगे। अब इसके अंदर एक बड़ा चम्मच कुटा हुआ अदरक और लहसुन ऐड करेंगे, इससे अचार बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। पाँच से छः साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे। हमने इन मिर्चियों के बीज निकाल दिए ताकि स्पाइसीनेस कम रहे इसके अंदर। एक से दो मुट्ठी करी लीव्स ऐड करेंगे, फ्रेश करी लीव्स, इन्हें भी अच्छे से चटकने देंगे। लास्ट में चौथाई छोटा चम्मच हींग ऐड कर लेंगे और इसे भून लेंगे। आँच को बंद कर देंगे। बहुत ही बढ़िया से खुशबू आ रही है इस बघार से। अब इस तेल को ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही इसे ऐड करेंगे। दोस्तों रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। इधर हमने टमाटर और इमली के पेस्ट को पीस कर छान लिया था। छानने से टमाटर के छिलके और बीज या फिर इमली के रेशे या फिर छिलके निकल जाते हैं। अब यहाँ पर इसके अंदर आधा कप के करीब कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। इसमें तीखा और कलर टेस्ट दोनों होता है। अब ये वही मसाले हैं जो हमने रोस्ट करके ग्राइंड किया था, ये ऐड कर लेंगे। राई, मेथी और ज़ीरा। एक बड़ा चम्मच नमक और ऐड कर लेंगे। दो बड़े चम्मच के करीब कुटा हुआ लहसुन और अदरक ऐड करेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अचार के अंदर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर लहसुन आप नहीं खाते तो इस स्टेप को आप स्किप कर दें। अब इस टमाटर और इमली के पेस्ट में बघार ऐड कर लेंगे। बघार ठंडी करके ही ऐड कीजिएगा। इसे ऐड कर देने से टमाटर की शेल्फ लाइफ मतलब अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी, साथ ही साथ इसका टेस्ट ऑसम हो जाएगा। लीजिए तैयार है हमारा सुपर टेस्टी सुपर यमी टमाटर का अचार। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा ये अचार बना है। यदि आपको अचार के अंदर थोड़ी सी स्वीटनेस पसंद है तो इसके अंदर थोड़ी सी शुगर ऐड कर लें इसी टाइम पे, उसके बाद मिक्स करें। बेहतर स्वाद के लिए इसे नेक्स्ट डे से सर्व करना शुरू कर दें। और अगर आप इसे लंबे टाइम तक स्टोर करके रखना चाह रहे हैं, यदि आप ज़्यादा क्वांटिटी में अचार बनाते हैं तो इस तैयार अचार को स्टोर करें किसी कांच के सूखे और साफ़ मर्तबान के अंदर या फिर सिरेमिक जार के अंदर। उसके बाद अचार के ऊपर एक सतह तेल की ज़रूर रखें। दो से तीन दिनों के बाद इस अचार को फ्रिज के अंदर स्टोर करें और छः महीने तक एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर टमाटर की और भी रेसिपीज़ चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, या फिर अचार की और रेसिपीज़ चाहिए तो कमेंट सेक्शन में येस लिखिएगा। Do subscribe for more recipes. Thank you so much for watching. Have a great day.